अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हमारा टॉपिक है DNA replication. DNA replication कैसे होती है, हम इसके बारे में बात करेंगे। DNA replication का मतलब होता है duplicationofdna, duplicationofdna, यानी डीएनए के स्ट्रैंड का डबल हो जाना, this is called DNA replication. अब डीएनए के पास एबिलिटी है कि DNA two kinds of process, two process perform कर सकता है। दो प्रोसेस डीएनए परफॉर्म कर सकता है, कौन कौन से? एक को हम कहते हैं ऑटो कैटालाइसिस और एक को हम कहते हैं हेटेरोकैटालाइसिस। हेटेरोकैटालाइसिस। अब हमने देखना है कि ये ऑटो कैटालाइसिस क्या होता है, हेटेरोकैटालाइसिस क्या होता है। हम DNA replication को बहुत इजी वे में समझेंगे और ये इंतहाई इसके बेसिक स्टेप्स हैं जिनको समझने के बाद आपको DNA replication I hope finger tips पे होगा इंशाअल्लाह। ऑटो कैटालाइसिस में क्या होता है, जब भी डीएनए से डीएनए बने, this process is called auto catalysis. यानी डीएनए अपने डैमेज्ड पार्ट को जब खुद ही सिंथेसाइज करता है, नया डीएनए बनाता है या डॉटर डीएनए बनाता है, तो this process is called auto catalysis. दूसरा प्रोसेस होता है हेटेरोकैटालाइसिस। हेटेरोकैटालाइसिस में क्या होता है कि डीएनए जो है, डीएनए से आरएनए का बनना, this process is called heterocatalysis. अब छोटी क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं कि डीएनए से आरएनए जब बनता है तो इस ओवरऑल प्रोसेस को हम नाम देते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन। DNA replication का प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि इस डीएनए के replication के प्रोसेस में enzymes कौन कौन से यूज़ होते हैं। जब तक हमें उन enzymes का पता नहीं होगा तो हम ये प्रोसेस कभी भी समझ नहीं सकेंगे। सेम इसकी अगर मैं हट के एग्जांपल दूं, अगर हमें कोई कहता है कि चाय बनाएं, तो चाय में चाय का सामान ही हमें नहीं पता तो हम चाय कैसे बनाएंगे। इसीलिए इसी तरह डीएनए replication के जब enzymes का हमें नहीं पता चलेगा तो हम ये replication के प्रोसेस को कभी भी अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे। सो हम इसके नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं, DNA के अंदर जो enzymes यूज होते हैं उनको हम देखते हैं, कौन कौन से enzymes DNA के अंदर यूज हो रहे हैं DNA की replication में। Enzymes used in DNA replication, कौन कौन से एंजाइम यूज होंगे DNA की replication में? Number 1 helicase. Number 1 helicase. Helicase enzyme, इसका क्या फंक्शन होता है? ये इन्वॉल्व होता है, sorry, breakdown, it break the hydrogen bond between nitrogenous base. DNA के मॉलिक्यूल में जो नाइट्रोजनस बेसिस होती हैं उनके दरमियान हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, तो ये उन बॉन्ड्स को ब्रेक करने के लिए यूज होता है helicase. आप लोगों को पता है कि डीएनए डबल स्ट्रैंड होता है, दो स्ट्रैंड होते हैं और दोनों स्ट्रैंड एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड की मदद से जुड़े होते हैं। यानी इनके अंदर जो न्यूक्लियोटाइड हैं उनके दरमियान एडेनिन, ग्वानिन, थायमिन, साइटोसिन, इनके दरमियान हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। helicase इस बॉन्ड को ब्रेक करता है। फिर नेक्स्ट, जब ये बॉन्ड ब्रेक हो जाते हैं, नेक्स्ट एंजाइम आता है topoisomerase. topoisomerase या इसे हम गायरेज भी कहते हैं। This is also called gyrase. ये क्या काम करता है? ये enzyme release the tension between strands. ये DNA के स्ट्रैंड्स के दरमियान टेंशन को रिमूव करता है। DNA का मॉलिक्यूल बिल्कुल एक रस्सी की तरह होता है जिसके दो एंड आपस में ऐसे जिप्ड हुए हैं, वाइंड हुए होते हैं। तो जब हम उनके स्ट्रैंड को, यानी एक रस्सी को जब हम ऐसे अनवाइंड करते हैं तो उसके स्ट्रैंड के अंदर, दोनों स्ट्रैंड्स के अंदर एक टेंशन होती है जिसकी वजह से वो दोबारा से आपस में वाइंड हो जाते हैं जब हम इनको छोड़ते हैं। तो इस टेंशन को रिमूव करने के लिए topoisomerase एंजाइम होता है। यानी हम सिंपली कह सकते हैं helicase DNA की ओपनिंग करता है by breaking the hydrogen bond, और topoisomerase उन स्ट्रैंड्स के अंदर से टेंशन को रिलीज करता है ताकि वो दोबारा से मिल ना सकें। फिर नेक्स्ट 3 नंबर पे एंजाइम यूज होता है single strand binding protein.
Single strand binding protein. Single strand binding protein जो है ये क्या करती है? Prevent the rewinding of strand. ये स्ट्रैंड को दोबारा रिवाइंड होने से बचाती है। अगर हम यहाँ पे देखें, let's suppose this is DNA double strand, DNA double stranded molecule. अब इसको जब अनवाइंड हम करेंगे तो ये कुछ इस तरह की शेप में आ जाएगा, एक फॉर्क लाइक शेप में इस तरह अनवाइंड हो जाएगा ये यूं। तो जब ये अनवाइंड होगा तो ये जो सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन है ये यहाँ पे अटैच हो जाएगी, ताकि ये दोबारा से आपस में रिवाइंड ना हो पाए। ये सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन। अब हम नेक्स्ट एंजाइम की तरफ चलते हैं, नंबर 4। नंबर 4 एंजाइम में हमारे पास आ जाता है primase. Primase enzyme. Primase enzyme का दूसरा नाम होता है DNA dependent RNA polymerase. DNA dependent RNA polymerase enzyme. इसका क्या फंक्शन होता है? ये enzyme primer synthesis करता है। Primer synthesis, this enzyme involve in primer synthesis. जब तक primer नहीं होगा DNA के ऊपर न्यूक्लियोटाइड, न्यू न्यूक्लियोटाइड ऐड नहीं हो पाएंगे। Primer एक्चुअली DNA को एक डायरेक्शन बताता है। Okay, understand. Next हम बात करेंगे कि primer क्या है, कैसे ये फॉर्मेशन इसकी होती है, रिमूवल कैसे होती है, इसके हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। नंबर 5 पे एंजाइम जो है वो होता है हमारे पास DNA polymerase.
DNA polymerase, very important enzyme. DNA polymerase को समझने के लिए हम इसको इजी कर लेते हैं कि ये 3 टाइप्स के होते हैं। Number 1 DNA polymerase 1, DNA polymerase 2, DNA polymerase 3। ये 3 टाइप के होते हैं। हम इसका नेक्स्ट वन बाय वन function देखते हैं। DNA polymerase 1 जो है, DNA polymerase 1 ये replication के प्रोसेस को टर्मिनेट करता है। कैसे? It remove the primer, ये primer को रिमूव करेगा। primer रिमूव हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली replication का प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा। क्यों स्टॉप होगा? क्योंकि न्यू न्यूक्लियोटाइड ऐड होना बंद हो जाएंगे। Is it clear? Next DNA polymerase 2 ये क्या काम करता है? ये प्रूफ रीडिंग करता है। प्रूफ रीडिंग, इसका क्या मतलब हुआ? प्रूफ रीडिंग का मतलब होता है कि समटाइम replication के दौरान कुछ मिसमैच न्यूक्लियोटाइड हो जाते हैं जो मैच नहीं करते, तो ये replication का प्रोसेस जब कंप्लीट होता है तब ये एंजाइम प्रूफ रीड करता है कि कोई गलती तो नहीं इस replication के प्रोसेस में, फिर इसको ओके करता है प्रूफ रीडिंग के बाद। DNA polymerase 3, it is very important, it adds the nucleotide, it adds the nucleotide, ये न्यूक्लियोटाइड को ऐड करता है। हमारे पास नंबर 5 तक enzymes को हमने डिस्कस किया। नंबर 6 पे एंजाइम है, नेक्स्ट हम इसको देखते हैं। नंबर 6 पे एंजाइम है DNA ligase. इस enzymes के बारे में आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा हुआ है। DNA ligase क्या करता है? ये DNA को, DNA का मॉलिक्यूल अगर डैमेज हो जाए तो इसको रिपेयर करता है। नेक्स्ट नंबर 7 पे फास्फोराइलेज, फास्फोराइलेज एंजाइम। ये नंबर 7 वाला एंजाइम ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या फंक्शन करता है? It will add the phosphate group.
ये फॉस्फेट को ऐड करता है। क्यों? क्योंकि जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं साइटोप्लाज्म में वो इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। Inactive form of nucleotide like AMP, TMP, GMP, CMP, तो इनको एक्टिवेट करेगा फॉस्फोराइलेज एंजाइम। फॉस्फोराइलेज एंजाइम इसको एक्टिवेट करके इनमें फॉस्फेट ऐड करेगा तो ये बन जाएंगे ATP, same TTP, same GTP, same CTP। तो ये एक्टिवेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड में रोल प्ले करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे DNA replication में कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। इसके हम पार्ट 2 में डिस्कस करेंगे, इसी वीडियो के पार्ट 2 में। तो उसमें इसके सारे स्टेप्स को हम वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे। अभी जितना हमने पढ़ा है इसको थोड़ा सा समराइज़ कर लेते हैं। हमने यहाँ पे पढ़ा DNA replication क्या होता है। DNA replication का मतलब होता है DNA को डुप्लीकेट करना है। DNA का एक स्ट्रैंड है वो दो में हो जाना, this is DNA replication. DNA के पास ऐसी एबिलिटी है कि वो दो तरह के प्रोसेस परफॉर्म कर सकता है। नंबर 1 ऑटो कैटालाइसिस और हेट्रोकैटालाइसिस। ऑटो कैटालाइसिस में हमने देखा कि अगर DNA मॉलिक्यूल दोबारा अपने जैसा DNA ही बनाए, कंप्लीमेंट्री DNA ही बनाए, तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे auto catalysis. DNA replication process actually auto catalysis process. Next heterocatalysis में हमने क्या पढ़ा, अगर DNA से डिफरेंट मॉलिक्यूल बने लाइक आरएनए, DNA से आरएनए बने तो this is heterocatalysis. DNA से आरएनए के बनने के अमल को हम क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। इसके बाद हमने ये बात की कि DNA replication के प्रोसेस में कौन कौन से enzymes यूज होते हैं। DNA replication के प्रोसेस में जो enzymes यूज होते हैं उनमें सबसे पहले हमने बात की helicase एंजाइम। helicase एंजाइम ऐसा एंजाइम है जो कि DNA मॉलिक्यूल, DNA strand के दरमियान जो नाइट्रोजनस बेसिस हैं उनके दरमियान हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करता है। नेक्स्ट एंजाइम है topoisomerase या गायरेज। गायरेज क्या करता है, DNA के स्ट्रैंड्स के अंदर टेंशन को रिलीज करता है ताकि वो दोबारा से रिवाइंड ना हो जाएं। फिर उसके बाद नंबर 3 पे हमने देखा primase एंजाइम। primase क्या करता है, primer को ऐड करता है, primer की सिंथेसिस करता है ताकि न्यूक्लियोटाइड सही डायरेक्शन में ऐड होते जाएं। जब तक primer नहीं होगा तब तक DNA polymerase 3 nucleotide add नहीं कर पाएगा। उसके बाद हमने देखा Single strand binding protein enzyme. Single strand binding protein ये enzymes है जो कि DNA के सिंगल स्ट्रैंड्स के ऊपर बाइंड हो जाता है और उसको प्रिवेंट करता है रीवाइंडिंग से, यानी रीवाइंड होने से उसको रोकता है। इसको हम सिंगल स्ट्रैंड स्टेबलाइजिंग प्रोटीन भी कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो enzymes है वो है DNA polymerase. DNA polymerase की 3 टाइप्स हैं, DNA polymerase 1, DNA polymerase 2, DNA polymerase 3। DNA polymerase 1 क्या फंक्शन परफॉर्म करता है? ये primer को रिमूव करता है और जब primer रिमूव हो जाएगा तो replication का प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा। इसलिए हम कहते हैं कि DNA polymerase 1 का फंक्शन क्या होता है? Termination of replication. DNA polymerase 2, DNA polymerase 2 कब यूज होता है, इसका क्या फंक्शन है? ये प्रूफ रीडिंग करता है। replication के दौरान जो मिसमैच न्यूक्लियोटाइड ऐड हो जाते हैं उनको प्रूफ रीड करेगा और उनकी करेक्शन करेगा। DNA polymerase 3, DNA polymerase 3 nucleotide को ऐड करता जाता है। नेक्स्ट उसके बाद हमने enzymes की बात की, फास्फोराइलेज। फास्फोराइलेज की बात हमने की। फास्फोराइलेज ये ऐड करता है फॉस्फेट ग्रुप। न्यूक्लियोटाइड से DNA मिलकर बना होता है और न्यूक्लियोटाइड का मेन कंपोनेंट फॉस्फेट है। तो जो इस कंडीशन में होंगे न्यूक्लियोटाइड लाइक AMP या ADP भी हो सकता है, तो ये सारे इनएक्टिव फॉर्म ऑफ न्यूक्लियोटाइड हैं। इनमें जैसे जैसे फास्फोराइलेज फॉस्फेट ऐड करेगा तो ये एक्टिवेटेड फॉर्म में कन्वर्ट होंगे और जब ये एक्टिवेटेड फॉर्म में आ जाएंगे फिर ये न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ के DNA का मॉलिक्यूल बनाएंगे। Is that clear? It's I hope आपको आसानी से इसकी समझ आई होगी। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हम replication के जो स्टेप्स हैं उनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह हाफिज़।